सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप free fire खेलते हैं और free fire में आप फेसबुक के थ्रू लॉगिन करने का ट्राई करते हैं तो आपको कुछ इस तरह से दिखाता है लॉगिन डिसेबल्ड। यहाँ पर अगर आप फेसबुक के थ्रू लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं अपने free fire में, तो यहाँ पर चार सोल्यूशन मैं इनको बताने वाला हूँ आपको, तो आपको उनको फॉलो करना होगा और आप जो है ईजिली जो है फेसबुक के थ्रू अपनी free fire के अंदर जो है लॉगिन कर पाएंगे, वो भी बड़ा ईजिली। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से दिखाएगा जब भी आप लॉगिन करने का ट्राई करेंगे, login disabled for your account security, login into Facebook form and embedded browser is disabled, to continue download and log in to the Facebook app on your device and try again. Try again आपको बार बार दिखाता है, लॉगिन डिसेबल दिखाता है। तो आपको सिंपल से स्टेप्स को फॉलो कर लेना होगा। मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या क्या करना होगा। सबसे पहला काम, सबसे पहला काम है आपको आना है अपनी फेसबुक में। फेसबुक में आने के बाद आपको यहाँ पर थ्री लाइंस पर क्लिक करना है, नीचे आना है और यहाँ पर सेटिंग एंड प्राइवेसी देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर सेटिंग देखने को मिल रहा है, सेटिंग पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है सेकंड नंबर पर पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको नीचे फिर से देखने को मिल जाएगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। देन यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है चेंज पासवर्ड का। यहाँ से आके आप अपने जो है अकाउंट को सिलेक्ट करके उसका पासवर्ड चेंज कर लीजिएगा। सबसे पहला काम तो आपको ये कर लेना है। देन उसके बाद सेकंड काम आपको क्या करना है, वैसे ही आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है ऐप्स एंड वेब्स, वेबसाइट्स का, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपको देखना है आपने फेसबुक के थ्रू कौन कौन सी एप्लीकेशन में या वेबसाइट्स के अंदर लॉगिन करके रखा हुआ है। आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कौन कौन सी एक्सपायर हो चुकी हैं, सबको यहाँ से आप रिमूव कर दीजिए, या देख सकते हैं यहाँ से इसको रिमूव पर क्लिक करके रिमूव कर देना है। ऐसे ही आपको जो है देख लेना है कौन कौन सी एप्लीकेशंस के अंदर आपने जो है यहाँ पर लॉगिन करके रखा हुआ है अपनी फेसबुक का अकाउंट को। तो यहाँ पर जैसे ये देखो है, यहाँ से आपको रिमूव कर देता हूँ मैं इनको। ऐसे ही आपको सभी को रिमूव कर देना और आपके free fire को रखना होगा। अगर आपने यहाँ पर सभी को देख लिया है, देख सकते हैं बहुत सारी एप्लीकेशंस में मैंने लॉगिन करके रखा हुआ है अपने फेसबुक को, तो यहाँ से आपको रिमूव कर देना है। ये काम भी आपको कर लेना होगा। इसके बाद आपको क्या करना है, ये काम करने के बाद अब आपको आना होगा फेसबुक पर। यहाँ पर फेसबुक पर लॉन्ग प्रेस करना है। देन यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है ऐप इन्फो का, इस पर आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर स्टोरेज का ऑप्शन देखने को मिलता है ऊपर, या फिर नीचे क्लियर डेटा, क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, इसका क्लियर कैश करना है, देन उसका क्लियर ऑल डेटा भी कर लेना है। ये काम आपको करना है। और यहाँ पर डेटा यूज देख सकते हैं, ये आपके ऑन होने चाहिए तीनों ऑप्शन। देन यहाँ पर रिस्ट्रिक्टेड डेटा यूजेज है, ये आपके दोनों ऑन होने चाहिए और ओके कर देना है इनको। ये काम करने के बाद आपको बैक आना है और अपना पावर बटन दबाना है। पावर बटन दबाने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है रिस्टार्ट या रिबूट का। आपको या तो अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर लेना है या फिर रिबूट कर लेना है। जैसे ही आपका मोबाइल ऑन होगा आप देखेंगे जो आपकी जो free fire के अंदर आपको लॉगिन करने में प्रॉब्लम आ रही थी, वहाँ पर लॉगिन डिसेबल्ड दिखा रहा था, वो फिर आपको नहीं दिखाएगा और ईजिली आप जो है लॉगिन या आ, उसको यूज़ कर पाएंगे फेसबुक के थ्रू। सिर्फ आपको यही काम करना होगा। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं कोई सोल्यूशन आपके लिए लेकर आऊँगा। सो गाइस, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take care, love you all.